हेलो एवरीवन वेलकम बैक टू माई यूट्यूब चैनल लास्ट वीडियो लेक्चर में मैंने आपको बताया था ट्रिक टू फाइंड बॉण्ड ओडर होप आपको वीडियो लेक्चर समझ आया होगा आज के लेक्चर में हम डिसकस करने वाले हैं ट्रिक टू फाइंड है इसके थ्रू आप कार्बन कंपाउंड में कार्बन की हाइब्रिडाइजिशन फाइंड कर सकते हो प्लस किसी भी गिवन स्पेसीज की वेधर इस आयन मॉलिक्यूल एनिधिंग तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को अंतक जरूर देखिएगा कोवैलेंट बॉन्ड कितने ट ऐच्पल कोलेंट बॉन्ड सिंगल बॉन्ड मींग मींज 1 सिंगम और पाई बॉन्ड पासेपरेट विडियो में जाल्दी ही बनाहोंगा और डॉबल बॉन्ड में क्या होगा रन affected मार्ण सिंग फाई बियो दो पाई बॉन बॉन्ट इस ऐपां जैना कां एंग पाई पाय क कैसे form होगा by the sharing of two two electrons from each of the contributing atom and triple bond by the sharing of three three electrons from each of the contributing atom single bond means sigma bond double bond one sigma one pi triple bond one sigma two pi suppose carbon atom के around हमने count कर लिया sigma bond number of sigma bonds अराउंड सेंट्रल कार्बन आटम इस बेसिस पे आप कार्बन की हाईब्रिडाइजेशन फाइंड कर सकते हो हाईब्रिडाइजेशन और शेप आफ मॉलिक्योल्स वेन वन कार्बन आटम इस सेंट्रल тобं ये कंसेट्रि कर डिरेक्त्रिक ना हमसे केमिकल बांडिंग में और्याणिक केमिस्ट्रि में विज्चार सकते हैं तो फाईब्रिडाइजेशन ऑफ कार्बन आटम इस abge One कार्बन के राउंड थ्री सिग्मा बॉंड है hybridization क्या होगा SP2 शेप इस ट्राइगनल प्लैनल है फोर सिग्मा बॉंड कि SP3 है टेट्रा हेड्रल क्योंकि कार्बन में चार ही बॉंड बनाने की टेंडेंसी है यह टेट्रा वैलेंट है तो कार्बन के डिफरेंट सिचुएशन को हम डिसकस कर लेते हैं यह टेकार्बन के पास टोटल फोर सिग्मा बॉंड है फोर सिंगल बॉंड मेंस फोर सिग्मा बॉंड तो इसकी hybridization क्या होगी SP3 यह टी कार्बन के अराउंड थ्री सिग्मा बॉंड है वन पाई एक्शली सिग्मा बॉंड इस रिलेटेट टो hybridization पाई बॉंड का इससे कोई relation नहीं है सिकेंड कार्बन के पास वन टू थ्री सिग्मा बॉंड है और एक पाई बॉंड है थ्री सिग्मा पे मैंने hybridization क्या बता है SP2 और यह टी कार्बन के पास सिर्फ दो ही सिग्मा बॉंड है टू सिग्मा टू पाई टू सिग्मा पे hybridization क्या होगा SP 1 triple and 1 single के case में भी 2 sigma है और 2 pi हैं hybridization क्या होगा SP first carbon के पास 4 sigma bond है single bond is called sigma bond 1, 2, 3, 4 4 sigma पे hybridization मैंने क्या बता हुआ है SP3 second carbon के पास 1, 2, 3 sigma 1 pi 3 sigma पे hybridization क्या है SP2 और last के दोनों ही situation को आप देखो इसमें 2 sigma 2 pi 2 sigma पे hybridization क्या है SP last वाले में भी 1 sigma, 2 sigma and these two are pi hybridization SP तो carbon के around 4 sigma, 3 sigma और 2 sigma hybridization क्या होगा SP3, SP2 and SP इसका use आप किसी question में कैसे कर सकते हो like हमें fine करना है methane में carbon की hybridization and shape shape भी मैंने बता हुआ है कि SP3 पे आप shape क्या लिखोगे tetrahedral SP2 पे trigonal planner और SP पे linear methane की structure draw कर लेते हैं carbon के पास total कितने sigma bond है 4, 4 पे hybridization क्या होगा SP3 और SP3 पे मैंने shape क्या बता हुआ है tetrahedral right CCL4, CCL4 की structure draw करो carbon के पास total कितने sigma bond है 4 single bond means 4 sigma bond carbon की hybridization SP3 and shape is tetrahedral next in formaldehyde formaldehyde having formula HCHO इसका structure बना के देखते हैं C double bond O H अभी carbon के पास कितने sigma bond है 3 sigma 1, 2, 3 sigma 1, 5 3 sigma पे hybridization क्या होगा SP2 and its shape is trigonal planar जब भी carbon के round 3 sigma bond हो like in HCONH2 structure HC double bond O NH2 हमें focus carbon पे ही करना है कि carbon के round कितने sigma bond है 1 sigma, 2 sigma, 3 sigma and 1 pi 3 sigma पे hybridization SP2 shape is trigonal planar कुछ ऐसे भी molecule हैं जहां carbon के round सिर्फ 2 sigma होते हैं उनका shape क्या होगा linear like in CO2 CO2 की structure है C double bond O double bond O carbon के round कितने sigma bond है 1 sigma, 2 sigma बाकि दोनों क्या हैं 2 sigma पे hybridization SP और shape क्या हो जाएगा linear HCN hydrogen cyanide HC triple bond N अभी carbon के round कितने sigma bond है 1, 2 2 sigma पे hybridization क्या होगा SP and its shape is linear तो फिर आपने क्या देखा इसमें कि carbon के पास जब भी 4 sigma bond होंगे hybridization SP3 और shape क्या आजाएगा tetrahedral जब भी carbon के पास जैसे next case में हमने formaldehyde लिया है methanol carbon की hybridization SP2 क्यों है क्योंकि carbon के round 3 sigma bond है shape is trigonal planar in last example carbon के पास कितने sigma bond है 2 sigma bond है CO2 में 2 sigma bond और shape क्या आजाएगा ये trick आपको help करेगा carbon की hybridization and shape find करने के लिए और second trick जो अब हम discuss करने वाले हों किसी भी molecule या iron की hybrid state या number of hybrid orbital predict करने में helpful होगा इसका use आप chemical bonding के अलावा organic chemistry में competitive examination में इसके direct question आ सकते हैं even in final examination 11th या 12th में hybridization को आप MCQ question में directly इसके थूँ find कर सकते हो predicting the hybrid state of central atom central atom of any molecule और आयन एक बार आपने find कर लिया hybrid state तो shape find करना भी easy होगा number of hybrid orbitals equal half total number of valence electron in central atom इसे हम VE से लिख लेते हैं plus number of monovalent atoms और ग्रोप अटेच्ज तो सेंट्रल आटम monovalent atom minus charge on cation plus NIN के case में हम क्या करते हैं charge at NIN अब इसमें जो मैंने short cut word यूज किया उनकी meaning separately आप समझ लो यहां VE stands for total number of valence electron जो outermost orbit के electron होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं valence electron of central atom outermost orbit में जितने वी electron होंगे monovalent atom MA MA is number of monovalent atoms or groups attached to central atom monovalent की meaning क्या है जो single bond बनाते हैं like hydrogen और halogen basically यही monovalent होंगे हमारे slivers में जो single bond ही बना सकते हैं these are monovalent charge at cation c को हमने लेट किया है cation का charge जितना भी charge cation पे होगा उतने ही हम माइनस कर लेंगे charge on cation and A is charge on anion cation की क्या meaning है cation means positive ion anion means negative ion number of hybrid orbital इस trick के through hybrid orbital को हम HO से लिखेंगे shortcut में इस basis पे आप बदा सकते हो hybridization यही किसी स्पीसीज में number of hybrid orbital 2 आ रहे है तो उसकी hybridization आप क्या लिखोगे SP if number of hybrid orbitals are 3 SP 2 if number of hybrid orbitals are 4 hybridization SP 3 if number of hybrid orbitals are 5 it is SP 3D if number of hybrid orbitals are 6 it is SP 3D 2 and if the number of hybrid orbitals are 7 the hybridization is SP 3D 3 इसमें shape का भी idea आप थोड़ा knowledge रखो like SP में shape linear होता है generally geometry इसकी linear होती है loan pair आने पे थोड़ा vary कर जाएगा but SP 2 में trigonal planar SP 3 tetrahedral geometry SP 3D trigonal bipyramidal पेरामिडल जमेट्री SP 3D 2 octahedral octahedral is also called square bipyramidal and SP 3D 3 is pentagonal bipyramidal shape assigning के लिए whisper theory का separate video lecture जल्दी अपलोड करूँगा मैं आज आप सिर्फ ट्रिक्पी की प्रैक्टिस करो कि हम किसी भी molecule या आयन के central atom का hybridization directly कैसे find कर सकते हैं by using this formula number of hybrid orbitals number of hybrid orbitals can be determined as half पहले हमें क्या करना है half और bracket में valence electron जो भी central atom के होंगे प्लस उसके साथ जितने भी monovalent atom होंगे लाइक हाइड्रोजन और हैलोजन टाइप डाइवैलेंट आटम को इग्नोर करना है यहीं किसी केटायन का hybridization आप फाइंड कर रहे हो central atom की तो माइनस चार्ज आट केटायन और एनायन में क्या होगा प्लस चार्ज आट एनायन एक्जाम्पल से आपको बेटर समझ आएगा तो फस्ट एक्जाम्पल है यहाँ तो फाइंड नंबर ओफ हाइब्रिड और बाइटल से इन एन एच फोर प्लस एन इस फोर में सेंट्रल आटम क्या है नाइट्रोजन नाइट्रोजन के वैलेंस एलेक्ट्रॉन कितने हैं फाइव फाइव वैलेंस एलेक्ट्रॉन हमें फाइंड करना है नंबर ओफ हाइब् प्लस hydrogen is monovalent इसमें कितने monovalent atom हो गया 4 प्लस 4 और यह cation का case है जो भी इस पे charge होगा उससे आप minus कर लोगे minus 1 एनायन की case में हम add करेंगे plus 1 cation में हम remove करेंगे total sum is 8 1 by 2 into 8 तो इससे क्या आ गया 4 और 4 पे मैंने hybridization क्या बताया हुआ sp3 तो इससे आपने predict कर लिया कि इसमें nitrogen की hybridization क्या है sp3 किसी भी central atom की hybridization find करने का यह best trick है कितना भी complicated ion molecule कुछ भी हो like in NH3 central atom is nitrogen इसके valence electron कितने है 5 हमें find करना है number of hybrid orbital half nitrogen के valence electron 5 monovalent atom कितने है 3 और यह cation anion का case नहीं है तो इसमें कुछ भी plus minus हमें नहीं करना है 8 upon 2 is 4 और 4 पे hybridization क्या आ जाएगा sp3 next example cl o4 negative cl o4 negative में central atom क्या है chlorine the less electronegative atom of the species is called central atom इसमें chlorine के valence electron है 7 and we have to find number of hybrid orbital half इसके valence electron chlorine के कितने है 7 and there is no monovalent atom oxygen is divalent तो इससे आप ignore करो फिर मैंने बताया था है कि जो भी cation का charge है वो minus करेंगे और जो anion का charge है वो plus इसमें charge है negative 1 जितने भी minus 1 है तो आप plus 1 करोगे minus 2 होता तो plus 2 करते एड करना होता है charge on anion और cation का जो भी charge है वो इस valence electron से हमें remove करना होता है इसमें कोई monovalent atom है नहीं तो 1 by 2 into 8 is 4 hybridization क्या आ जाएगा sp3 इसमें chlorine की hybridization क्या है sp3 competitive exam में या mcq में generally options given होते हैं आप trick से directly find करके correct option को tick कर सकते हो bcl3 boron is central atom boron के valence electron कितने है 3 और chlorine एक monovalent atom है number of hybrid orbital half boron के valence electron है 3 and monovalent atom भी कितने है 3 total 6 upon 2 3 और 3 पे hybridization क्या बताया गया है previous chart में sp2 hybridization इसमें boron की हमने hybridization directly find कर लिया sp2 suppose की molecule होता be f2 fluorine monovalent है कोई भी हेलोजन को आप monovalent ही मानके चलोगे और beryllium is central atom beryllium के atomic number है 4 इसके valence electron कितने है 2 number of hybrid orbital half boron के beryllium के valence electron कितने है 2 and 2 fluorine है दोनों ही monovalent है plus 2 और यह kataninan का case है नहीं कुछ भी हमें plus या minus नहीं करना है number of ho hybrid orbitals are 2 hybridization क्या आजाएगा sp तो इसके थ्रूँ आप किसी भी molecule या आयन के central atom का hybridization find कर सकते हो pcl-5 phosphorus is central atom इसके valence electron कितने है 5 5 valence electron and number of monovalent atoms कितने है 5 number of hybrid orbital half phosphorus के valence electron 5 इसमें monovalent atoms कितने है 5 और यह kataninan का case नहीं है तो 10 by 2 से number of hybrid orbitals कितना आजाएगा 5 और 5 पे मैंने hybridization क्या बता है SP3D हमें क्या करना है इस चार्ट को follow करना है जितने भी hybrid orbitals आएंगे उसके recording आप hybridization बता होगे जैसे अभी previous example जो मैंने करा है 5 number of ho है hybrid orbitals तो hybridization SP3D 6 पे क्या आएगा SP3D2 7 पे क्या आएगा SP3D3 तो 6 और 7 के cases भी discuss कर लेते हैं SF6 sulfur is central atom 2866 इसके valence electron है and fluorine is monovalent number of hybrid orbital half sulfur के valence electron कितने हैं 6 monovalent atoms कितने हैं 6 तो half into 12 6 the hybridization will be SP3D2 next IF7 IF7 iodine iodine is 53 2 8 18 18 18 7 यह इसके valence electron है number of hybrid orbitals half half iodine के valence electron 7 और इसमें 7 monovalent atom है as fluorine is monovalent plus 7 it means half into 14 7 7 पे क्या hybridization मैंने बताया था SP3D3 molecules neutral हो तो बहुत easily आप central atom की find कर सकते हो hybridization और positive negative charge के case में थोड़ा carefully करना है like CO3 2 negative carbon के valence electron कितने हैं 4 and oxygen is divalent divalent को हमें ignore करना है number of hybrid orbital half carbon के valence electron कितने हैं 4 monovalent atom इसमें नहीं है और charge है 2 negative तो जितने भी negative charge है वो आपको total में यहां add करना है positive को remove कराना है 1 by 2 into 6 is 3 3 और 3 पर hybridization क्या होता है sp2 तो किसी भी central atom जिसमें charge given हो है जैसे आप positive negative कोई भी case इसमें ले सकते हो cation, anion, anything NO2 positive nitrogen is 7 इसके valence electron क्या है 5 number of hybrid orbital 1 by 2 1 by 2 valence electron 5 और oxygen is divalent ignore करो positive charge के लिए क्या करना है minus 1 it means it means 4 by 2 means 2 आ गया इसकी hybridization क्या हो जाएगी sp और यह सपोज NO2 negative होता then NO2 negative में हम कैसे find करेंगे number of hybrid orbital half half valence electron कितने nitrogen के 5 oxygen is divalent ignore होगा but negative charge है तो आप plus 1 करोगे 6 upon 2 3 3 पे क्या आ जाएगा sp2 किसी भी मॉलीकियोल या आयन whether it is catain और एनयन उसके central atom की hybridization point करने का यह best way है competitive exam में mcq objective question इस पे आ सकते हैं even in academic examination hope आपको यह video lecture समझ आया होगा thanks